Welcome to one day exam classes. देखिए आज की डेट में आपका इलाहाबाद हाईकोर्ट ग्रुप डी का मेंस का पेपर था, मतलब स्टेज टू का पेपर था। तो चलिए आंसर को मिलाना आप लोग स्टार्ट करिए। इसमें जितने भी आपको उत्तर बताए जाएंगे वो हंड्रेड परसेंट सही उत्तर होंगे, आप कहीं से भी इसे मिला सकते हैं। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया था, सूची वन को सूची टू के साथ में मिलान करना है, ठीक है। तो देखिए सूची वन में लिखा गया है भाई का पुत्र, तो भाई का पुत्र आपका क्या लगेगा? भतीजा लगेगा। और भाई की पत्नी क्या लगेगी? आपकी भाभी लगेगी। और भाई की पुत्री भतीजी लगेगी। और भाई की पिता आपके भी पिता लगेंगे। तो इस प्रकार से आप इसे मिला सकते हैं। तो कौन सा उत्तर सही होगा? इसका दूसरा वाला विकल्प जो होगा वो सही आंसर होगा। इसमें देखिए उत्तर लगे हुए हैं, जरूरी नहीं कि वो उत्तर सही हो, हम जो आपको आंसर बताएंगे वही सबसे सही उत्तर होंगे। अगर आपको जानकारी अच्छे लगे, वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और पहली बार चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, सबसे उचित आपको विकल्प का चयन करना है। यहाँ पर देखिए प्रश्न लिखा गया है, विभिन्न देशों के मध्य अंतर सशक्तता में वृद्धि कर वैश्वीकरण की प्रक्रिया अंगीकार करने के फलस्वरूप क्या चीज़ होती है। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए थे। इसमें देखिए शुरुआत के जो 25 क्वेश्चन है वो आपके GS के सेक्शन क्वेश्चन है। इसमें आपके कंप्यूटर हो गया, रीजनिंग हो गया, साइंस, सारे क्वेश्चन मिक्स क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे। देखिए वैश्वीकरण से क्या वृद्धि होती है? वैश्वीकरण मतलब होता है ग्लोबलाइजेशन। इससे क्या होता है, एक देश दूसरे देश के साथ कनेक्ट करता है और जो अच्छा सामान होता है और जो सस्ता सामान होता है वो देश बनाने का प्रयास करता है ताकि दूसरा देश खरीदे। तो इसमें क्या होता है, उत्पादकों के मध्य प्रतिस्पर्धा बढ़ जाती है। जो उत्पादक होते हैं तो वो क्या करते हैं, प्रतिस्पर्धा बढ़ जाती है। जो अच्छा और सस्ता सामान बढ़ाएगा वही वैश्वीकरण में एक देश दूसरे देश को दे पाता है। तो इसका वैश्वीकरण से क्या फायदा होगा, पहला वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। देखिए दूसरा तीसरा तो सही हो नहीं सकता, चौथे में कोई नहीं लिखा गया, तो पहला ही ऑप्शन सबसे सही आंसर होगा। अब देखिए तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, भारत में अब एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित हैं, तो कहाँ पर आरक्षित हैं? तो पंचायती राज जो व्यवस्था आई थी उसके अंतर्गत एक तिहाई सीटों में महिला को अधिकार दिया गया था। तो सही ऑप्शन इसमें कौन सा होगा, पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। चौथा क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है रासायनिक परिवर्तन की श्रेणी में कौन कौन से उदाहरण आपको मिलते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा गया पादप में वृद्धि, लोहे में जंग लगना, लौह चूर्ण और बालू का मिश्रण, जल का हिमांकन, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसमें से आपको बताना है रासायनिक परिवर्तन कौन कौन से हैं। देखिए रासायनिक परिवर्तन वे परिवर्तन होते हैं जिन्हें जिनमें कोई दो पदार्थ आपस में मिलते हैं और एक नया पदार्थ बनाते हैं। वो नया पदार्थ फिर अप, फिर अपने मूल रूप में वापस नहीं आ पाता है, उसे हम लोग रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। और भौतिक परिवर्तन में अगर कोई नया पदार्थ बन गया तो फिर से वो दूसरे रूप में, मूल रूप में वापस आ सकता है, तो रासायनिक में वापस नहीं आता है। अब जैसे लोहे में जंग लग गई तो फिर से लोहा वो नहीं बन पाएगा, तो बी ऑप्शन जो होगा वह रासायनिक परिवर्तन होगा। लौह चूर और बालू का मिश्रण, लोहे का चूर्ण और बालू मिला देंगे आप तो इसे आप अलग कर सकते हैं, तो ये रासायनिक परिवर्तन में नहीं आएगा, ये भौतिक परिवर्तन में आएगा।
जल का हिमांकन, अगर जल जो है वो फ्रीज हो गया है, मतलब कि जम गया है, तो फिर से वो जल बन जाएगा, तो ये तो भौतिक परिवर्तन में चला जाएगा। पादप में वृद्धि भी आपका रासायनिक परिवर्तन नहीं आएगी, तो एक ही एग्जाम्पल आपका बचा है, लोहे में जंग लगना। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा? बी वाला ऑप्शन, केवल बी वाला, ठीक है। दूसरा ऑप्शन सब सही उत्तर होगा। देखिए पांचवा क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, आगे विद्यालय है, आगे विद्यालय है, इसका आप साइन बोर्ड में क्या लगा मिलेगा? जब आप सड़क पर यातायात करते होंगे तो आप देखते होंगे इस प्रकार से बच्चे बने होते हैं, मतलब बच्चे बने मतलब आगे विद्यालय है, तो ये सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला। देखिए छठवां क्वेश्चन यहाँ पर लिखा गया है, ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन आयोजित किए जाने के लिए सबसे उचित कारण कौन सा था? सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कब हुआ था? 1944 में अमेरिका में हुआ था। तो ये इसलिए हुआ था क्योंकि वहां पर विश्व युद्ध चल रहा था। तो विश्व युद्ध में क्या हुआ कि देखिए पैसों की तो हानि होती है, तो पैसों की जब हानि हुई तो यहाँ पर ये संगठन बनाया गया, कौन से? जैसे कि आपका विश्व बैंक बनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष बनाए गए। तो औद्योगिक जगत में सही ऑप्शन कौन सा होगा इसमें से? औद्योगिक जगत में आर्थिक स्थायित्व एवं पूर्ण नियोजन का परिरक्षण करने, जो क्षति हुई है उसके लिए सब बनाया गया था, ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन किया गया था। तो सही ऑप्शन होगा इसका डी वाला विकल्प। सातवां क्वेश्चन है, कौन सी भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसमें श्रम साध्य क्षेत्र है? श्रम साध्य क्षेत्र इसमें से आपको बताना है। तो देखिए प्राइमरी जो सेक्टर है वो आपका श्रम साध्य क्षेत्र है, और प्राइमरी सेक्टर में भी आप जानते हैं जैसे कि कृषि आती है, वानिकी आती है, मत्स्य पालन आता है, पशुपालन आता है, खनन भी आता है। इसलिए यहाँ पर कृषि जो होगा वो श्रम साध्य है, सबसे ज़्यादा श्रम कृषि में ही लगता है। तीसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। देखिए इसने खनन डाल करके प्राथमिक सेक्टर ही, प्राथमिक सेक्टर में खनन भी आता है, कृषि भी आता है, तो खनन में भी आपका श्रम साध्य है, इसलिए सातवें क्वेश्चन को ये डाउट की श्रेणी में डाल दिया है। लेकिन अगर आप ढंग से पढ़ेंगे तो श्रम साध्य में कृषि को ही माना जाता है, लेकिन इसको खनन जो है इस ऑप्शन में नहीं डालना चाहिए था, क्योंकि प्राइमरी सेक्टर जो है वो मेन सेक्टर होता है श्रम का, और उसमें कृषि भी आती है, खनन भी आता है। तो समझ गए, तो कृषि जो लगाया होगा उसको तो सही होगा, जो खनन भी लगाया है वो लोग एक बार कंप्लेन कर सकते हैं इस आंसर के खिलाफ, ताकि खनन जो इस ऑप्शन में डाला गया है वो नहीं रखना चाहिए था। विनिर्माण तो आपका सेकेंडरी सेक्टर में चला गया। अब देखिए यहाँ पर आठवां क्वेश्चन है, 19वीं सदी में भारत में करारबद्ध श्रमिकों के प्रवास के लिए उत्तरदायी सर्वाधिक उपयुक्त कारण कौन सा था? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो आंसर दिए गए हैं उसको भी काफ़ी भ्रमित करके आंसर दिया गया है। देखिए 19वीं शताब्दी में पलायन का जो सबसे मेन कारण था कि वहाँ पर मशीनरी लगाई जा रही थी, जो उनके घर थे वो ले ले, ले लिए जा रहे थे, कॉटन की मिल लगाई जा रही थी तो कॉटन काम उनका छिड़ गया था। तो यहाँ पर अपने गृह प्रदेश, प्रदेश मातृभूमि से बाहर भी निकाला जा रहा था। इसका मेन उद्देश्य यही था, ठीक है। तो वो लोग भाग करके श्रीलंका जा रहे थे, अफ्रीका जा रहे थे, तो मेन कारण था उनको भगाने का भी मेन कारण था कि उनको उनकी लैंड भी ले ली गई थी, उनके पास कोई रोजगार भी नहीं था, ठीक है। तो दूसरे में देखिए निर्धनता भी लिख दी गई है, और एक देखिए यहाँ पर मजदूरी भी बाहर दिए जाने का प्रलोभन दिया गया था कि आपको बाहर ज़्यादा मजदूरी मिलेगी। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए सबसे अप्रोप्रिएट जो होगा उन्हें बाहर निकालने वाला ही सबसे सही आंसर लगेगा। नौवां देखिए यहाँ पर क्वेश्चन लिखा गया है, 1789 में से पूर्व फ्रांस में किस प्रकार का राजनीतिक तंत्र था? देखिए 1789 में किसका शासन था आप जानते हैं, लुई सोलहवां का शासन का था, ठीक है। और उसने क्या नारा दिया था, मैं ही राज्य हूँ और मेरे शब्द ही कानून है। मतलब आप समझ सकते हैं कि मैं ही राज्य हूँ और मेरे शब्द ही कानून है, तो एक निरंकुश शासन तंत्र था। तो यहाँ पर इसके बाद क्रांति हुई 14 जुलाई 1789 में फ्रांसी का, फ्रांस का स्वतंत्रता संग्राम मनाया गया था, मतलब कि स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी गई। तो लुई सोलहवें के काल में ये लड़ाई आपकी लड़ी गई थी। वहीं पर यह नारा दिया गया, समानता, स्वतंत्रता और बंधुता का नारा जो है इसी क्रांति में, फ्रांस की क्रांति में आपको देखने को मिलता है। तो निरंकुश शासन तंत्र था। दसवां क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, सूची वन को सूची टू के साथ में मिलान करना है, ठीक है। तो आप लोग इंग्लिश भी देखते चलिए जितना आपको दिख रहा है। देखिए यहाँ पर लिखा गया सरकार के विभिन्न अंगों के मध्य साझा की गई शक्ति, इसे आप क्या कहेंगे? तो आप मिलाने का प्रयास करिए। तो एक को आपको दूसरे से मिलाना होगा, शक्तियों का पृथक्करण, तो एक को आप दूसरे से मिला दीजिए। विभिन्न स्तरों में सरकार के मध्य साझा की गई शक्ति, इसको आपको मिलाना पड़ेगा संघीय सरकार से। जैसे कि भारतीय सरकार है, शक्तियों का अलग अलग बंटवारा आपकी पंचायती राज तक है। विभिन्न सामाजिक समूहों के द्वारा साझा की गई शक्ति, इसे कहते हैं हम लोग बहुलवाद कहते हैं। सी को आप पहले से मिला दीजिए। दो या दो से अधिक राजनीतिक दलों द्वारा साझा की गई शक्ति, तो उसे गठबंधन की सरकार कहते हैं। डी को आप तीसरे से मिला दीजिए। तो यहाँ पर देखिए दो चीजें आपको मालूम चल सकती थी, जैसा कि इसने बनाया भी है। तो दो या दो से अधिक राजनीतिक दलों का सबसे पहले तो गठबंधन की सरकार होगी। डी का तीसरा यहाँ पर से आपको मिला। संघीय सरकार भी आप पढ़ते होंगे, सरकार के मध्य जो शक्तियां होती हैं वो बांटी जाती हैं, तो बी को आप चौथे से मिला सकते हैं। तो आप बी को अगर चौथे से मिलाएंगे तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, लास्ट वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। जो हम आपको उत्तर बता रहे हैं वही सबसे सही उत्तर है, उन्हीं को आप लोग मान के चलिएगा। इसमें कई उत्तर आपको गलत भी लगेंगे। जैसे कि यहाँ पर 11 नंबर है, आंख का कौन सा भाग मानव नेत्र में प्रविष्ट होने वाले प्रकाश की मात्रा का विनियमन और नियंत्रण करता है? तो इसका सही आंसर, सही आंसर होगा आयरिस। देखिए आयरिस के अंदर ही पुतली होती है, तो मेन जो पूरा चीज अगर हम नियंत्रण की बात करेंगे तो आयरिस इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। कहीं कहीं पर आप नेट पर अगर सर्च करेंगे तो आपको पुतली भी देखने को मिलेगा, लेकिन मेन जो आंसर होगा उसका आयरिस होगा। तीसरा आंसर सही आंसर होगा। अगर आप इसमें कंप्लेन करना चाहते हैं तो कर भी सकते हैं।
बारह नंबर क्वेश्चन है, तृतीय क्षेत्र में कार्यकलापों की आपको पहचान करनी है। देखिए तृतीय क्षेत्र जो होता है वो सेवा का क्षेत्र होता है। तो सेवा के क्षेत्र में कॉल सेंटर के कर्मचारी क्या करते हैं, बात करते हैं, सेवा करते हैं, तो पहला ऑप्शन होगा। वकील क्या करते हैं, केस लड़ते हैं, सेवा करते हैं, ये भी हो गया। मछुआरा, मत्स्य पालन जो आता है ये प्राथमिक सेक्टर में आता है, तो मत्स्य पालन तो आएगा नहीं। कृषक भी आपका प्राथमिक सेक्टर में आता है। साहूकार, साहूकार क्या करते हैं, ब्याज में पैसे आपको देते हैं, तो यही एक प्रकार से बैंकी हो गए साहूकार, तो ये भी हो गया। तो ए बी डी जहां पर भी लिखेगा वो सारे आपके सेवा क्षेत्र में आएंगे, सेवा संबंधित हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन है, मेमोरी की निम्नलिखित इकाइयों का आपको आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। मतलब कि आरोही क्रम मतलब छोटे से बड़े क्रम में आपको लगाना है। तो सबसे छोटा यहाँ पर क्या होगा, के बी सबसे छोटा होगा, तो सी को आपको सबसे पहले रखना है। अब दो ऑप्शन में है, दूसरे में भी है, तीसरे में है। के बी के बाद क्या आता है, के बी के बाद आता है एम बी, के बी के बाद एम बी, इस प्रकार का निशान लगाइए आगे की ओर बढ़ता हुआ। तो एम बी मतलब कि मेगाबाइट, तो सी के बाद ए आएगा, तो सीधे सीधे आंसर जो सही हो गया वो तीसरा वाला उत्तर सही हो गया। तो समझ सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो यहाँ पर से आप लोग देख लीजिए, आगे आपको मिलाने की जरूरत नहीं है। देखिए किलोबाइट से मेगाबाइट बना, मेगाबाइट से फिर जीबी बनेगा, और जीबी से क्या बनेगा, टीबी बनेगा, और टीबी से पेंटा बनेगा, तो डी वाला सबसे लास्ट में होगा। सही आंसर होगा तीसरा वाला। खड़ी ढलान पर मृदा अपरदन रोकने की सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है? तो खड़ी ढलान जब होती है इस प्रकार की ढलान, यहाँ पर से मिट्टी कट कट के नीचे आती है, तो इसका सबसे अच्छा प्रारूप है कि जो खड़ी ढलान है वहाँ पर इसको काट काट करके की सीढ़ी बना दीजिए। तो सीढ़ीदार जो कृषि होती है वो सबसे उपयुक्त वृद्धि, सबसे उपयुक्त विधि होती है खड़ी ढलान पर मृदा अपरदन को रोकने के लिए। तो सही आंसर इसका कौन सा होगा, डी वाला विकल्प, ठीक है। तो जो हम आपको उत्तर बता रहे हैं वही सबसे सही उत्तर है, इसी को आप लोग मान करके चलिएगा। अब देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, बेमेल शब्द का आपको चुनाव करना है। तो बेमेल इसमें से कौन सा है? देखिए चावल हो गया, गेहूं हो गया, मक्का, ये सारी फसलें हैं और ये लैंड मतलब ज़मीन में होती हैं, ठीक है। और नारियल को आप फल के रूप में गिनते हैं और ये पेड़ के पेड़ के ऊपर होता है, तो ये बेमेल की अगर बात करेंगे तो नारियल ही बेमेल होगा, ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, घटनाक्रम को क्रमानुसार व्यवस्थित करना है आपको, ठीक है। तो इसमें देखिए चार पांच प्रकार की घटना आपको दी गई है। तो सबसे पहले देखें यहाँ पर क्या हुआ था, जलियांवाला बाग नरसंहार सबसे पहले हुआ था, ठीक है। ये कब हुआ था, तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था। तो सबसे पहले आप सी को रखेंगे। इसके बाद क्या हुआ, 1920 में, 1 अगस्त 1920 में असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन हुए, तो सी के बाद आपको बी को रखना होगा। फिर चौरी चौरा कांड हुआ 5 फरवरी 1922 को, चौरी चौरा घटना, डी वाला आपको रखना पड़ेगा। सी बी डी इस प्रकार से आपने रख लिया। इसके बाद क्या हुआ, 6 अप्रैल 1930 में गांधी जी क्या किए, डांडी पहुंच करके नमक कानून को तोड़ करके सविनय अवज्ञा स्टार्ट की। इसका मतलब अब इसके बाद डी के बाद आपको ए रखना पड़ेगा, ये 1930 की घटना हो गई। 1930 के आगे बढ़ेंगे तो उसी में 1931 में आपको द्वितीय गोलमेज सम्मेलन मिलेगा। तो उन्नीस सौ उनतीस में, 1931 में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ जिसमें गांधी जी ने भाग लिया था, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लाइन से रखेंगे तो आपको आंसर नंबर कौन सा प्राप्त होगा, तीसरा वाला विकल्प आपको प्राप्त हो जाएगा। समझ गए? मैंने सबके आपको सन बता दिए हैं तो इससे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, समवर्ती सूची में कौन कौन से विषय शामिल हैं, ठीक है। अब समवर्ती सूची में आप जानते हैं, मैंने आपको कई बार रटाया है कि वन शिक्षा जनसंख्या, आपको मैंने रटाया था कि वन शिक्षा और जनसंख्या जो थे, परिवार नियोजन हो गया, ये सब चीज़ें बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के अंतर्गत समवर्ती सूची में डाली गई थी। तो वन हो गया, शिक्षा हो गया, जनसंख्या हो गया, परिवार नियोजन, ये सब चारों चीज़ें आप लोग याद रखिएगा, हर एग्जाम में ये पूछा जाता है। तो वन जो हो गया ये समवर्ती सूची में हो गया। रक्षा और मुद्रा जो आती हैं ये आपकी संघ सूची के विषय हैं, और कृषि जो हो गया है आपका ये राज्य सूची का विषय है। तो सही ऑप्शन होगा पहला वाला। अठारह नंबर क्वेश्चन है, इसमें से आपको बताना है खाद्य श्रृंखला का निर्माण किन किन में हो रहा है। देखिए खाद्य श्रृंखला कैसे होता है, जैसे कि जो उत्पादक होता है उसके ऊपर उपभोक्ता होता है, उसमें प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक आते हैं। जैसे यहाँ पर घास जो है, घास को गाय खाएगी, लेकिन गाय को हाथी नहीं खाता है। हाथी तो आपको जानते हैं शाकाहारी होता है, तो हाथी तो गाय को खाएगा नहीं, तो पहला वाला खाद्य श्रृंखला नहीं है। इसके बाद दूसरा देखिए, घास को तो हिरन खाएगा, हिरन को शेर खाता है, तो ये खाद्य श्रृंखला सही है। इसके बाद घास को टिड्डा खाता है, टिड्डा को मेढक खाता है, मेढक को सर्प खाता है, ये भी सही है। नेक्स्ट देखिए डी वाले में घास को बकरी खाती है और बकरी को मानव खाता है, तो बी सी डी ये तीनों जो हैं वो खाद्य श्रृंखला बना रहे हैं, समझ गए आप लोग। और पहला वाला नहीं बना रहा था, तो बी सी डी इस प्रकार से ऑप्शन ही बनाए गए हैं कि आपको यही सही करना ही होगा और आप कोई कोई चुनाव कर ही नहीं सकते हैं। और यहाँ पर पूछा भी गया है, सबसे उपयुक्त पूछा गया है खाद्य श्रृंखला का जो निर्माण हो रहा है। अब यहाँ पर देखिए भंडारण से क्वेश्चन आया, स्टोरेज इसमें से कौन कौन सी डिवाइस जो है वो स्टोरेज डिवाइस नहीं है, ध्यान दीजिएगा नहीं है पूछा गया है। तो हार्ड ड्राइव तो है, कंपैक्ट डिस्क भी है, जॉय स्टिक और प्लाटर। अब देखिए जॉय स्टिक क्या होता है, जॉय स्टिक जो है एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है। जैसे आप गेम खेलते होंगे और गेम खेलने में इस प्रकार से हाथ से पकड़ करके इधर उधर करते हैं ना, तो इनपुट डिवाइस है वो। और प्लाटर क्या है, ये आउटपुट डिवाइस है। इसमें क्या किया जाता है, जैसे ग्राफ हो गए, रेखा चित्र, बैनर वैनर, ये सब प्लाटर से निकाले जाते हैं, तो इसमें कोई भी स्टोरेज नहीं होता है, एक प्रकार से आउटपुट डिवाइस हो गई। तो सी और डी जो हैं ये आपके भंडारण नहीं करते हैं। तो कहाँ पर लिखा गया है, ऐसा लिखा गया तीसरे वाले ऑप्शन में, मेमोरी स्टिक तो एक प्रकार की मेमोरी ही है, स्टोरेज ही है, तो पूछा गया नहीं है, तो नहीं है में कौन से सी और डी आएंगे।
अब देखिए बीस नंबर क्वेश्चन है, कथकली बहुप्रचलित नृत्य किस राज्य का है? देखिए साधारण सा क्वेश्चन भी गलत कर दिया गया है, फिर भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चन इस जो पेपर जिनका भी है उसने काफ़ी सही क्वेश्चन किए हैं, लेकिन जो कथकली है वो केरल का है। और कथक की बात करेंगे तो ये नॉर्थ इंडिया का ही आप उत्तर प्रदेश का ही मान सकते हैं, ठीक है। नॉर्थ इंडिया लिख देगा उत्तर भारत का, या फिर उत्तर प्रदेश भी लिख देगा तो कथक है। और कथकली की बात करेगा केरल का है। और आंध्र प्रदेश का क्या है? आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी है। और भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु का है। तो सही ऑप्शन पहला वाला होगा इसमें से। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, रिक्त स्थान की आपको पूर्ति करना है। अब देखिए यहाँ पर रीजनिंग क्वेश्चन है, मिक्स क्वेश्चन आए थे, जैसे दो से पाँच हो रहा है, पाँच से ग्यारह हुआ है, तो ग्यारह के बाद क्या होगा, फिर बत्तीस से सैंतालीस आपको दिया गया है। दो से पाँच में देखिए कितना की बढ़ोतरी हुई है, तीन की बढ़ोतरी हुई है। और पाँच से ग्यारह में कितने की हुई है, छः की बढ़ोतरी हुई है। तो यहाँ पर तीन से छः में कितनी की बढ़ोतरी, यहाँ पर तीन की बढ़ोतरी हुई है। तो छः से यहाँ पर नौ कर दीजिए, नौ की बढ़ोतरी होगी, और ग्यारह में नौ जोड़ेंगे तो बीस आपको प्राप्त हो जाएगा। सही ऑप्शन होगा डी वाला, ठीक है। जितने से आगे बढ़ा है, अगर आप यहाँ पर बीस भरेंगे तो आप देख लीजिए, दो से पाँच हुआ तीन बढ़ा, पाँच से ग्यारह हुआ छः बढ़ा, और ग्यारह से बीस हुआ नौ बढ़ा, तो तीन छः नौ बारह पंद्रह इस अनुपात में बढ़ रहा है। तो सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला ऑप्शन। बाईस नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? देखिए जिसका जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक था उसको तो इसमें रखा नहीं गया है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व बिहार का था, तो उसका कितना है, ग्यारह सौ छः, एक किलोमीटर स्क्वायर में ग्यारह सौ छः लोग रहते हैं बिहार में, वो तो है नहीं है। तो पश्चिम बंगाल रखा गया है दूसरे नंबर वाला, पश्चिम बंगाल में दस सौ अट्ठाईस लोग रहते हैं एक किलोमीटर स्क्वायर एरिया में। तो यहाँ पर सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला। इसके बाद नंबर आता है तीसरे नंबर पर, केरल का नंबर आता है आठ सौ साठ है, और यूपी का नंबर आता है आठ सौ उनतीस, ठीक है। तो सही ऑप्शन दूसरा वाला ही होगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है, किस स्थान पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा होती है? तो सबसे अधिक वर्षा होती है मासिन राम में। पहले चेरापूंजी था, लेकिन चेरापूंजी से भी ज़्यादा मासिन राम में वर्षा होती है। चेरापूंजी से आप पंद्रह किलोमीटर जाएंगे तो आपको मासिन राम मिलेगा, मेघालय में ये पड़ता है। यहाँ पर जो बारिश होती है कितने एम एम बारिश होती है, अगर आप अप्रोक्स में याद करना चाहते हैं तो बारह हज़ार एम एम याद कर सकते हैं, अगर एग्जैक्ट याद करना चाहते हैं तो इस प्रकार से याद कर सकते हैं। ग्यारह आठ सौ इकहत्तर एम एम जो बारिश होती है वो मासिन राम में बारिश होती है। समझ गए आप। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्र में अनेकता में एकता का समारोहोत्सव मनाने के उद्देश्य से निम्नलिखित में से किस कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी? तो अनेकता में एकता जो है ये हमारे भारत की एकता किसने की थी? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी। तो इकतीस अक्टूबर 2015 में ये योजना स्टार्ट की गई थी सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के अवसर पर। एक भारत श्रेष्ठ भारत, सही ऑप्शन होगा चौथा वाला। अंत्योदय योजना जो थी आप जानते हैं, इसमें वितरण प्रणाली दी गई जिसमें आपको गेहूं चावल दिया जाता है। ग्रामोदय तो है नहीं और ये कोई योजना ही नहीं है, तो ग्रामोदय में ग्राम का उदय हो और एकता में एकता की बात करेगा तो एक भारत श्रेष्ठ भारत, चौथा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। 25 नंबर क्वेश्चन है, ग्रामीण और पंचायत स्तर पर मूलभूत खेल अवसंरचना सृजित करने के उद्देश्य से कौन सी योजना कार्यान्वित की गई थी? तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से दो ऑप्शन दिए गए, भ्रमित नहीं होना है। तीसरा ऑप्शन सही ऑप्शन है, पंचायत युवा क्रीड़ा और खेल अभियान, इसको लिखा जाता था पी वाई के के ए, ठीक है, पंचायत युवा क्रीड़ा खेल अभियान पी वाई के के ए योजना कहते थे। ये स्टार्ट की गई थी 2014 में और बाद में 2016 में इसे खेलो इंडिया में मिला दिया गया, ठीक है। तो सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला ऑप्शन। तो यहाँ तक देखिए हमारे जीएस के 25 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, जिसमें आपको रीजनिंग, कंप्यूटर साइंस सब कुछ देखने को मिला होगा। आगे आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में इसमें आपको कराएंगे हिंदी क्वेश्चन। आपको किसी प्रश्न में डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। आप हमारे उत्तर से कितना संतुष्ट हैं इतना भी आप कह सकते हैं कमेंट बॉक्स में। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और पहली बार चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जल्दी आपको इसके आगे के सेट आपको प्रदान किए जाएंगे। लगातार आप लोग जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा। किसी प्रश्न में आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, आप बता सकते हैं इसका उत्तर ये से ही हो सकता है। मैंने आपको इसमें यही बताने का प्रयास किया कहाँ पर थोड़ा सा इसने एक दो ऑप्शन ऐड कर दिए हैं जहाँ पर उससे ये क्वेश्चन को हटा लेना चाहिए था, ताकि जो अगर आप इसमें कंप्लेन करना चाहते हैं तो बाद में उत्तर में सुधार भी हो सकता है। मैंने आपको बीच में बताने का प्रयास भी किया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।